तो जय हिंद ऑल, कैसे हैं आप सब? मैं उम्मीद करूँ आप बहुत अच्छे होंगे। तो गाइज फाइनली आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट जानकारी आ चुकी है ईपीएफओ के रिगार्डिंग। आपको दोस्तों पता है आपकी न्यू भर्ती आ चुकी है, जिसमें दोस्तों आपकी स्टेनो की पोस्ट है, एसएसए की पोस्ट है। गाइज कितनी आपकी वैकेंसीज हैं, कौन-कौन अप्लाई कर सकता है, क्या क्वालिफिकेशन चाहिए, क्या आपकी सैलरी है और कब से आपके ऑनलाइन स्टार्ट हो जाएंगे, सबके लिए बात करूँगा दोस्तों। प्लीज़ वीडियो को पूरा वॉच कीजिएगा और गाइज देखिएगा सैलरी एंड एग्जाम पैटर्न सब कुछ आपको बताऊंगा। प्लीज़ वीडियो में पूरा बना रहिएगा, वीडियो स्किप ना करें। अगर आप वीडियो स्किप करते हो आपसे इंपॉर्टेंट जानकारी मिस हो सकती है। तो गाइज हम ज़्यादा आपका टाइम वेस्ट ना करते हुए हम चलते हैं गाइज आपकी सरकारी रिजल्ट डॉट कॉम पे, जो भाई आपकी ऑफिशियल वेबसाइट है। और मुझे पता है मेरे बहुत सारे भाई बंधु बस इसी साइट के ऊपर भरोसा करते हैं और बाकी किसी साइट पे भरोसा नहीं करते हैं। तो गाइज मैं इस साइट को यहाँ पे एक बार फिलअप कर लेता हूँ। तो गाइज मैंने यहाँ पे सा-, यहाँ पे सरकारी रिजल्ट डॉट कॉम अप्लाई कर दिया है, भर दिया है मैंने यहाँ पे। और गाइज मैं यहाँ से गूगल सर्च पे क्लिक करके इसको ओपन कर लेता हूँ। क्लिक कर लेता हूँ। तो मैंने गूगल सर्च पे क्लिक कर लिया है। फ्रेंड्स देखिए सरकारी रिजल्ट डॉट कॉम यहाँ पे लिखा हुआ आ गया है। एंड गाइज हम आ चुके हैं अपनी ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर। एंड फ्रेंड्स आपको थोड़ा नीचे यहाँ पे रोल करना है। फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए EPFO stenographer SSA online form 2023। Guys पहली बात यह है कि जो आपकी ये जॉब है सेंट्रल गवर्नमेंट जॉब है, सेंट्रल गवर्नमेंट जॉब है, ध्यान दीजिएगा ये आपकी स्टेट गवर्नमेंट जॉब नहीं है, ये आपकी सेंट्रल है। NTA EPFO social security assistant SSA जिसको हम बोल देते हैं, एंड स्टेनोग्राफर की आपकी पोस्ट है, ग्रुप सी की वैकेंसीज हैं। सोशल सिक्योरिटी असिस्टेंट काफ़ी अच्छी पोस्ट है आपकी, मेल फीमेल दोनों इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अगर हम दोस्तों बात करें नंबर ऑफ टोटल पोस्ट के बारे में, अट्ठाईस सौ उनसठ टोटल पोस्ट है आपकी, 24 मार्च आपकी पोस्ट डेट है इसमें। और गाइस बात करें हम फॉर्म के बारे में, एप्लीकेशन बिगिन 27 मार्च से आपके जो फॉर्म है ऑनलाइन स्टार्ट हो जाएंगे। लास्ट डेट आपकी 26 से यहाँ पे अप्रैल रहने वाली है। 26 अप्रैल आपकी लास्ट डेट है, 27 मार्च आपकी फॉर्म अप्लाई करने की डेट है, ध्यान दीजिएगा। गाइज अगर बात करें हम करेक्शन डेट के बारे में, 27 से 28 अप्रैल रहने वाली है। अगर आप फॉर्म में कुछ मिस्टेक कर देते हो उसकी ये डेट यहाँ पे दी है इन्होंने। एग्जाम डेट यहाँ पे गाइज कुछ पता नहीं है, आप मान के चलो जून जुलाई तक आपका पेपर नहीं हो सकता, जून या जुलाई के बाद ही पेपर आपका कंडक्ट करवाया जाएगा। तो आपके पास 4-5 महीने का आराम से टाइम है, आप अपनी तैयारी को बेहतरीन कीजिएगा। गाइज अगर बात करें हम फीस के बारे में, जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस के लिए सेवन हंड्रेड रुपीज़ फीस है, एससी एसटी के लिए कोई फीस नहीं है, ऑल कैटेगरी फीमेल के लिए कोई फीस नहीं है, पीएच जो दिव्यांग होते हैं उनके लिए कोई फीस नहीं है यहाँ पे, ठीक है। और इसमें जो फीस है जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस के लिए सेवन हंड्रेड फीस है, एससी एसटी फ्री है, ऑल कैटेगरीज फीमेल फ्री है यहाँ पे। बात करें एज लिमिट के बारे में, 18 से आपकी 27 साल एज लिमिट होनी चाहिए, 18 साल आपके मिनिमम, 27 ईयर्स मैक्सिमम। एससी एसटी को 5 साल की छूट यहाँ पे एक्स्ट्रा में दी गई है, ध्यान दीजिएगा। और गाइज अगर हम बात करें आपके ईपीएफओ के बारे में, सर वो क्या होता है फ्रेंड्स, यहाँ पे देखिए As per employees provident fund organisation, ठीक है, ये आपका यहाँ का फुल फॉर्म इसका बन जाता है, ठीक है। एंड आगे हम दोस्तों बात करते हैं वैकेंसीज के बारे में। फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए NTA EPFO stenographer social security assistant SSA requirement 2023 vacancy details total अट्ठाईस सौ उनसठ टोटल पोस्ट हैं आपकी। बात करूँ मैं स्टेनोग्राफर में 185 पोस्ट हैं। जो आपकी भाई जो क्वालिफिकेशन है प्लस टू पास आप हो, साथ में आपको स्टेनो का ज्ञान होना चाहिए, तभी आप यहाँ पे फिलअप यहाँ पे फॉर्म फिलअप कर सकते हो। स्टेनो के बिना आप यहाँ पे अधूरे हो। जो भी स्टेनोग्राफर में फॉर्म अप्लाई करना चाहते हैं प्लस टू बेस पे फॉर्म है, लेकिन आपको स्टेनो आनी चाहिए। पे दोस्तों आपसे 10 मिनट में 80 वर्ड पर मिनट आपको वहाँ पे टाइप करना पड़ेगा स्टेनो पे, ध्यान दीजिएगा। आपका जो यहाँ पे ट्रांसक्रिप्शन है इंग्लिश में 50 वर्ड पर मिनट है, हिंदी में 65 वर्ड पर मिनट है, ध्यान दीजिएगा। आगे हम दोस्तों बात करते हैं एसएसए के बारे में। सोशल सिक्योरिटी असिस्टेंट में छब्बीस सौ चौहत्तर टोटल पोस्ट है आपकी। अगर आप दोस्तों ध्यान दीजिएगा, बात करें क्वालिफिकेशन में आपकी एसएसए की पोस्ट के लिए, जो भाई यहाँ पे क्वालिफिकेशन है आपकी, अगर आपके पास कोई भी डिग्री है, एनी कोई भी degree, BSc, BTech, BCom, BEd, आपने कोई भी डिग्री है आपके पास, एनी कोई भी डिग्री है, आप इस फॉर्म को फिलअप करने के लिए एलिजिबल हो, ध्यान दीजिएगा। साथ में आपके पास टाइपिंग स्पीड अच्छी होनी चाहिए, 35 वर्ड पर मिनट आपके होने चाहिए इंग्लिश में, 30 वर्ड पर मिनट होने चाहिए आपके हिंदी में, ध्यान दीजिएगा। ये सब आपके लिए इम्पोर्टेंट है। डिग्री साथ में टाइपिंग स्पीड भी आपसे मांगी जाएगी, आपका टाइपिंग टेस्ट भी होने वाला है। ओके, आगे हम दोस्तों बात करते हैं आपकी यहाँ पे वैकेंसीज के बारे में। यूआर के 74 पोस्ट है स्टेनोग्राफर में, ईडब्ल्यूएस की 19 पोस्ट है, ओबीसी की 50 है, एससी की 28 पोस्ट है, एसटी की 14 है, नंबर ऑफ टोटल पोस्ट 185 है। एसएससी की बात करूँ गाइज, यूआर की 999 है, ईडब्ल्यूएस की 529 पोस्ट है, ओबीसी की 514 है, एससी की तीन सौ उनसठ पोस्ट है, एसटी की दो सौ दो सौ तिहत्तर है। टोटल नंबर ऑफ पोस्ट आपकी छब्बीस सौ चौहत्तर है एसएससी के लिए। काफ़ी अच्छी वैकेंसी है दोस्तों, ये लेवल फाइव की जॉब है आपकी, काफ़ी मस्त जॉब है। गाइस देखिए आगे आपकी जो वैकेंसीज को स्टेट वाइज यहाँ पे यहाँ पे बांटा गया है। यूपी की बात करूँ 124 पोस्ट हैं, उत्तराखंड की 12 पोस्ट हैं, हिमाचल प्रदेश की 32 हैं, झारखंड, उड़ीसा, कर्नाटका, तेलंगाना, यहाँ पे दोस्तों ऑल ओवर इंडिया की पोस्ट हैं आपकी। हरियाणा भी यहाँ पे दिया गया है, महाराष्ट्र भी है, मध्य प्रदेश भी है। गाइज आप अपने अकॉर्डिंग देख लीजिएगा कि आप कहाँ से बिलोंग करते हो और मुझे फॉर्म अप्लाई करना है, ठीक है। आपके पास कोई भी डिग्री है, आप फॉर्म फिलअप करने के लिए एलिजिबल हो, ध्यान दीजिएगा। 27 से आपका लिंक एक्टिवेट हो जाएगा स्टेनोग्राफर सोशल सिक्योरिटी असिस्टेंट के लिए। दोनों में आप अप्लाई कर सकते हो फॉर्म, आप किसी में भरो, डिपेंड आपके ऊपर। स्टेनो आते स्टेनोग्राफर में भरो। अगर आपके पास कोई भी एनी डिग्री है तो आप यहाँ पे भर सकते हो एसएससी की पोस्ट के लिए। SSA social security assistant काफ़ी अच्छी पोस्ट है, लेवल फाइव की जॉब है ये, ठीक है। आपकी जो फर्स्ट सैलरी है इसमें कम से कम गाइस ध्यान आप मान के चलो लेवल फाइव की है तो फिफ्टी थाउजेंड के लगभग आपकी सैलरी फर्स्ट यहाँ पे बनने वाली है, तो काफ़ी अच्छी पोस्ट है।
और मैं उम्मीद करूँगा दोस्तों आपको पूरी जानकारी समझ में आ गई होगी। फिर भी कुछ डाउट बचे आप वीडियो के नीचे कमेंट करें, मुझसे पूछ सकते हो। मैंने आपको पूरी बात बता दी है भाई। मेल फीमेल दोनों के लिए पोस्ट हैं, काफ़ी अच्छी पोस्ट है। जो आपकी पोस्ट स्टेनो की लेवल फोर की है, लेवल फाइव की आपकी एसएससी की पोस्ट है, ठीक है। तो guys thank you so much, जय हिंद, वंदे मातरम। आपका दिन शुभ रहे। कुछ भी डाउट हो वीडियो के नीचे कमेंट करें, मुझसे आप पूछ सकते हो। तो guys thank you so much, जय हिंद, वंदे मातरम।